हाई एबरिवन, केसे हैं आप सब लोग , तो आज मैं आपको सिखाओँगा कि कि आप फिल्मवोरा आप्पहेर में वेडियो अवरलेईफ़ेक्ट को केसे बनाते हैं तो आपने बहुत सारे short films और movies में video overlay effect को देखा होगा तो आज हम उसको कैसे बनाते हैं, आज मैं आपको यही सिखाऊँगा तो चले let's start तो उसके लिए आपने first यहां से film और उपन करे और उसके बाद यहां से new project पर क्लिक कर दे तो उसके बाद आपने जिस picture का video का overlay effect बनाना है उसको यहां से import कर दे तो यहां से मैं import करता हूँ तो friends उसके बाद आप इस video को यहां पर drag करके यहां लाईए तो एक बार मैं आपको यह चला कि दिखाता हूँ तो friends इस video का हम overlay effect कैसे बनाते हैं तो चले let's start तो उसके लिए first आपने क्या करना है इस video को copy करना है और उसके बाद आपने यहां से इस video को lock करना है और उसके बाद आप यहां इसको paste करेंगे तो यहां paste को option है तो friends यह import हो चुका है तो friends यहां पर एक चिसका खयाल रखे यहां पर जो हमारा main video था one पर इसको हमेशा lock रखना है और friends उसके बाद यहां जो उपर वाली video है उस पर double click कर दे और यहां से आप compositing पर click कर दे यहां पर आप देख सकते हैं इसमें जाना है और उसके बाद आपने यहां से अभी जो normal पर है इसको change करना है और उसको आपने करना है अवर ले तो यहां पर आप देख सकते हैं अवर ले है इस पर click कर दे और यहां से ok कर दे तो friends उसके बाद यहां से आप उपर वाली video को select करें और यहां से आप इसको नीचे लाइए तो आप देख सकते हैं यह उपर वाली हमारी main video है और यहां पर जो नीचे है वो यह वाली video है तो मैं इसको नीचे लाता हूँ और यहां पर अपने हसाब से इसको set करता हूँ तो उसके बाद मैं ने अपने हसाब से यह set कर लिया है और फ्रेंस उसके बाद अगेन यहां से आप इस पर डबल क्लिक कर दें और उसके बाद आप यहां ट्रांसफॉर्म पर क्लिक कर दें और अपने हिसाब से आप इसको स्केल कर सकते हैं तो इसको छोड़ा बढ़ा करने के लिए आप यहाँ पर scale का use कर सकते हैं तो मैं इसको 95 पर रखता हूँ और उसके बाद इसको ok करना है तो friends उसके बाद यहाँ से आप composite में आ जाएए और यहाँ से आप इसकी opacity को भी change कर सकते हैं तो friends आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हैं मैं इसको कम कर रहा हूँ तो यह light हो रहा है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो friends इस तरह आप अपने हैसाब से यहाँ पर adjust कर सकते हैं तो मैं इसको यहाँ पर 90 पर ही रखता हूँ फिर उसके बाल आपने यहां से OK करना है तो फ्रेंट्स एक बार मैं यह वेडियो आपको चला के दिखाता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर इसका ओपेसिटी बन चुका है तो फ्रेंस यहाँ पर आपको फिल्मोरा के स्क्रीम पर यह वैडियो कुछ खास नहीं लग रहा है तो उसके लिए जब हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे और यह कंप्लेट हो जाएंगे तो उसको मैं अगेन आपको दिखाता हूँ उसके बाद आपको यह वैडियो काफी बेहतर लगेंगे तो यहाँ से मैं इसको एक्सपोर्ट करता हूँ और उसके बाद यहाँ से एक्सपोर्ट करता हूँ तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेंगे तो उसके लिए हम इंतिजार करते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ तो फ्रेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं यह कंप्लेट हो चुका है और यहाँ से हम फाइन टार्गेट में जाएंगे और यहाँ से हमारी वेडियो हम देखेंगे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं ये वेडियो अभी हमने जो एक्सपोर्ट की है वो है तो मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ आपको तो फ्रेंट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वेडियो काफी बेहतर लग रहा है अब तो फ्रेंट आप यहां भी देख सकते हैं दो वेडियो एक ही सिक्रीम पर चल रहा है तो फ्रेंट इस तर करके आप भी अपने फोटो में और वेडियो में अवरले एफ़ाइफ बना सकते हैं तो यह थी आज की वेडियो उमीद करते हैं यह वेडियो आपको पसंद आई होग अगर आपको इस तर के मजीड वेडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं एंक्यू बेस्ट आफ लग